नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे हिंदी ज्ञान बोध चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, हम previous year question paper की Chapter wise सीरीज़ कर रहे थे, तो आज के वीडियो लेक्चर में हम छायावाद से संबंधित एक लाइन में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं 2004 से 2019 तक, उनको मैंने एक जगह संग्रहित किया है। और इस वीडियो लेक्चर से पहले हमने छायावाद के ऊपर ही अनुक्रम के ऊपर वीडियो लेक्चर पढ़ा, उसके बाद छायावाद के सुमेलित के ऊपर वीडियो लेक्चर पढ़ा, और आगे भी मैं छायावाद के महत्वपूर्ण काव्य पंक्तियों को लेकर आऊँगी। तो आप हमारे चैनल के साथ ऐसे ही बने रहें और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए आज के वीडियो लेक्चर का पहला प्रश्न करते हैं। किस लेखिका ने पशु पक्षियों पर केंद्रित रचना की है? दिसंबर 2004 का प्रश्न है। ये इसके चार विकल्प दिए गए हैं और इनमें से जो सही उत्तर है वो है महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा ने पशु पक्षियों पर केंद्रित रचना की है। उसके बाद चित्रधार किसकी रचना है? दिसंबर 2004 का प्रश्न है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा, किसकी रचना है ये चार विकल्प में से? तो वो है जयशंकर प्रसाद। आप वीडियो को पॉज करके मॉक टेस्ट भी लगा सकते हैं और अपनी तैयारी को परख सकते हैं कि कितनी आपकी तैयारी हो चुकी है। और चलिए फिर तीसरा प्रश्न करते हैं। शेर सिंह का शस्त्र समर्पण के रचनाकार हैं, जून 2007 का प्रश्न है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। प्रसादकृत परले की छाया के विषय वस्तु के केंद्र में है, दिसंबर 2007 का प्रश्न है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, प्रसादकृत परले की छाया का विषय वस्तु है रानी कमलावती का पश्चाताप। अगला प्रश्न, जूही की कली कविता के कवि हैं, दिसंबर 2009 का प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा निराला। अगला प्रश्न, हालावाद के प्रवर्तक का नाम क्या है? दिसंबर 2009 का प्रश्न है। तो ये चार विकल्प दिए गए हैं, तो इनमें से सही उत्तर हो जाएगा हरिवंश राय बच्चन। अगला प्रश्न, निराला कृत राम को शक्ति पूजा, यहाँ पे की आएगा, राम की शक्ति पूजा की रचना का आधार ग्रंथ कौन सा है? दिसंबर 2010 का प्रश्न है। तो सही उत्तर हो जाएगा कृतिवास रामायण। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा महाकाव्य नहीं है? दिसंबर 2010 का प्रश्न है। तो इनमें से कौन नहीं है महाकाव्य? तो वो महाप्रस्थान। अगला प्रश्न, छायावाद को स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किसने कहा है? जून 2012 का प्रश्न है। तो ये किसने कहा है? डॉक्टर नागेंद्र ने। अगला प्रश्न, अंग्रेजी स्वच्छंदतावादी काव्य का प्रभाव हिंदी की किस काव्य धारा पर दिखाई देता है? दिसंबर 2012 का प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छायावाद। अगला प्रश्न, राम की शक्ति पूजा को यौगिक प्रक्रिया का स्रोत क्या है? जून 2013 का प्रश्न है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नव वेदांत। अगला प्रश्न, छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है, यह स्थापना किसकी है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। देखिए रिपीट हुआ है प्रश्न, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डॉक्टर नागेंद्र। अगला प्रश्न, छायावाद के समर्थन में सबसे पहला लेख लिखने वाले लेखक कौन है? जून 2013 का प्रश्न है। तो सही उत्तर हो जाएगा छायावाद के समर्थन में पहला लेख किसने लिखा? तो वो है मुकुटधर पांडे। अगला प्रश्न दोस्तों, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, आप क्लिक होकर डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे मैं स्टडी मटेरियल उपलब्ध करवाती हूँ। और इस वीडियो को लेके अपनी फीडबैक मुझे कमेंट सेशन में दिया कीजिए, नहीं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि मुझे पता लगे कि इस तरह के वीडियो आपको पसंद आते हैं या नहीं। तो चलिए चौदहवां प्रश्न करते हैं। मुकुल नामक कविता संग्रह किस रचनाकार का है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो किस रचनाकार का है? तो ये आ जाएगा सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला प्रश्न, जयशंकर प्रसाद कृत उर्वशी किस विधा की रचना है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है। तो जयशंकर प्रसाद कृत उर्वशी किस विधा की रचना है? तो ये है चंपू काव्य। अगला प्रश्न, देखिए आप नोटिस करिए कि छायावाद भाग में से किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं और आगे पूछे जाएंगे। इनको एक जगह संग्रहित करने का मेरा मकसद यही है। तो चलिए सोलहवां प्रश्न, कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, यह कथन किसका है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है। तो ये कथन किसका है? तो ये है सुमित्रा नंदन पंत का। अगला प्रश्न, गीत गूंज किस कवि की रचना है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है। तो किस कवि की रचना है गीत गूंज? तो ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा काव्य संग्रह महादेवी वर्मा का नहीं है? देखिए यहाँ पे पूछा है नहीं है, तो इसको आपने ध्यान रखना है। तो ये चार विकल्प दिए गए हैं, दो दिसंबर 2016 का प्रश्न है। तो कौन सा नहीं है इसमें से?
तो ये गीतिका, देखिए कितना कंफ्यूजिंग वाला ऑप्शन दिया हुआ है। तो अगर आपको महादेवी वर्मा के सारे काव्य संग्रह याद होंगे तो आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। उन्नीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से आग और राग का कवि किसे कहा जाता है? नवंबर 2017 का प्रश्न है। तो किसे कहा जाता है आग और राग का कवि? ये चार विकल्प दिए हैं, इनमें से जो सही उत्तर हो जाएगा वो है दिनकर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी रचना सुमित्रा नंदन पंत की नहीं है? फिर यहाँ पे देखिए पूछा है नहीं है। ये चीज़ आप ध्यान रखिए, हमेशा एग्जाम में इसी तरह के प्रश्न ज़्यादातर पूछे जाते हैं, नहीं है। रचना तो है वो अलग से पहले पूछा जाता था, पर अब जो एनटीए प्रश्न कंडक्ट कर रही है, जो यहाँ पे सेट कर रही है, वो इस तरह के प्रश्न ज़्यादा पूछ रही है कि किसने नहीं किया। तो ये बीसवां प्रश्न है, इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत की जो कौन सी रचना नहीं है तो वो हो जाएगा गीत गूंज, ये नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की है? जून 2017 का प्रश्न है। तो इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो नीरजा। अगला प्रश्न, कविता तो कवि की आत्मा का आलोक है, उसके हृदय का रस है, जो बाहर की वस्तु का आलंबन लेकर फूट पड़ती है। यह कथन किसका है? जून 2017 का प्रश्न है। ये चार विकल्प दिए गए हैं, सही उत्तर हो जाएगा सी, रामधारी सिंह दिनकर। अगला प्रश्न, पंत को उनकी किस रचना के लिए भारतीय ज्ञानपीठ का पुरस्कार मिला? दिसंबर 2018 का प्रश्न है। तो सही उत्तर हो जाएगा पंत को किस रचना का ज्ञानपीठ का पुरस्कार मिला? तो सही उत्तर हो जाएगा, ये चार विकल्प दिए हैं, किसको मिला था? तो ये चिताम्बरा को मिला था। अगला प्रश्न, निराला जी पर बंग भाषा की काव्य शैली का प्रभाव समास में गुंभित पदवल्लरी, क्रियापद के लोभ आदि में स्पष्ट झलकता है। लाक्षणिक विलक्षण लाने की प्रवृत्ति इसमें इतनी नहीं पाई जाती जितनी प्रसाद में और पंत में है। उपर्युक्त कथन किसका है? जून 2019 का प्रश्न है। ये चार विकल्प दिए हैं, तो सही उत्तर हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल जी का। अगला प्रश्न, रामचंद्र शुक्ल ने रहस्यवाद के मूल अर्थ में किस छायावादी कवि को सर्वाधिक प्रमुख माना है? जून 2019 का प्रश्न है। तो किसे माना है? तो ये माना है रहस्यवाद के मूल अर्थ में किसे छायावादी का सर्वाधिक प्रमुख माना है? तो ये महादेवी वर्मा जी को। अगला प्रश्न, राम की शक्ति पूजा की रचना कब हुई? जून 2019 का प्रश्न है। तो देखिए, छायावाद के जो स्तंभ कवि हैं उनकी सारी रचनाएं आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि ये पूछी जाती हैं अलग-अलग से एक एक लाइन के अंदर, जो जिस तरह से अभी ये पूछा गया जून 2019 में। तो राम की शक्ति पूजा की रचना कब हुई है? तो ये 1936 में हुई है। अगला प्रश्न, मैं नीर भरी दुख की बदली महादेवी वर्मा का उपयुक्त गीत उनके किस काव्य संग्रह से संबंध है? जून 2019 का प्रश्न है। तो किस काव्य संग्रह से संबंध है? तो ये है सांध्य गीत, मैं नीर भरी दुख की बदली, सांध्य गीत से ली गई ये पंक्ति है। तो ये था आज का वीडियो लेक्चर। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आया होगा। और आप नोटिस करिएगा किस तरह से छायावाद भाग में से प्रश्न पूछे जाते हैं। मैंने उनके ऊपर काफ़ी सारे वीडियो बना लिए हैं, अनुक्रम के ऊपर, सुमेलित के ऊपर, और एक लाइन में जो प्रश्न पूछे गए हैं। आज का वीडियो लेक्चर ये था। और आगे मैं इनके ऊपर काव्य पंक्तियों के ऊपर मैं वीडियो लेक्चर लेकर आऊँगी। तो आप ऐसे ही हमारे चैनल के साथ बने रहें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।